हम्म तो Alibaba डॉट कॉम से सामान मंगाना है, यानी चाइना से परचेजिंग करनी है, तो आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अमेज़न और फ्लिपकार्ट की जैसा आप Alibaba डॉट कॉम से ईजिली वे में सामान मंगा सकते हैं। यहाँ पे कुछ रिस्ट्रिक्शन है, Alibaba डॉट कॉम किन लोगों के लिए होता है, इस वीडियो में मैं आपको सभी बातें बताऊंगा कि इससे ऑर्डर करना सेफ है या नहीं, या फिर इसमें पेमेंट का ऑप्शन क्या होगा, कैसे हम पेमेंट कर सकते हैं, अगर इसमें रिफंड की ज़रूरत पड़ी तो रिफंड पॉलिसी है कि नहीं, तमाम जितनी भी बातें इससे रिलेटेड है मैं आपको बताऊंगा। और मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूं आपके लिए क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं आपको अपने आइडिया के आधार पर बता रहा हूं। मैं ऑलरेडी Alibaba डॉट कॉम से काफ़ी सारे प्रोडक्ट खरीद चुका हूँ, लगभग चार साढ़े चार लाख से ज़्यादा की शॉपिंग कर चुका हूँ। तो मतलब मेरे, मुझे क्या क्या दिक्कतें आई या फिर क्या क्या मेरे लिए अच्छा हुआ, वो सभी बातें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो को जरूर देखिएगा और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों में, इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर पसंद नहीं आए तो इस वीडियो को एक डिसलाइक भी कीजिए ताकि मुझे ये पता चले कि वीडियो में क्या कमी रह गई। आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं, मुझे कमेंट करके बताइए कि वीडियो क्यों अच्छा लगा और क्यों अच्छा नहीं लगा। अगर आप बिजनेस करते हैं तो किस तरह का बिजनेस करते हैं वो भी आप नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो गाइस आपको तो पता ही है कि Alibaba डॉट कॉम पे काफ़ी सस्ते सस्ते सामान मिलते हैं, यानी चाइना से कोई भी सामान आप गैजेट्स वगैरह इंपोर्ट करके लाते हैं, खरीद के लाते हैं तो बहुत सस्ता मिलता है। इंडिया से तो काफ़ी इनफैक्ट सस्ता मिलता है, लेकिन ये बहुत हद तक सही नहीं है। खैर ये आज का मेरा टॉपिक नहीं है कि इंडिया में सस्ता मिलता है या चाइना में सस्ता मिलता है। मेरा ये है कि Alibaba से हम सामान को कैसे खरीदे। चलिए उसको उससे हम शुरू करें। उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि मैं Alibaba डॉट कॉम की साइट पे जाता हूँ, लॉगिन करके दिखाता हूँ अपने ऑर्डर का पैनल और आपको दिखाता हूँ कि मैंने कितने कितने की शॉपिंग की है, कब कैसे किया है, इसमें क्या क्या इंश्योरेंस वगैरह होता है, कुछ अच्छा खराब मैं सब आपको दिखाता हूँ। देखिए ये है Alibaba डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट, आप जैसे कि यहाँ देख सकते हैं, आपको तो पता ही है। इसमें लॉगिन करने के बाद मैं आपको सबसे पहले अपने ऑर्डर पैनल पर दिखाता हूँ। देखिए ये मेरा है ऑर्डर पैनल, यहाँ पे मैं कितने कितने की शॉपिंग कर चुका हूँ आप देख सकते हैं। टोटल दस ऑर्डर हमने किए हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे पाँच सौ अट्ठासी डॉलर का है, चार सौ छप्पन डॉलर का है, चार सौ इक्यावन डॉलर का है, दो हज़ार नौ सौ पचासी लगभग तीन हज़ार डॉलर की शॉपिंग है। इसके बाद सात सौ नब्बे डॉलर का है, चार सौ अट्ठासी डॉलर, कुछ सैम्पल भी मंगवाए हैं एट पॉइंट एट जीरो यानी आठ डॉलर के हैं, चौवन डॉलर के, और भी काफ़ी सारे दस डॉलर के हैं। मतलब इस तरह से देखा जाए लगभग आप इसको सारे डॉलर को कन्वर्ट करेंगे तो साढ़े चार लाख के चार लाख तीस हज़ार के आसपास में हमने शॉपिंग कर रखी है। चलिए तो हम आपको अब बताते हैं कि इसमें सबसे पहली बात कि आपकी गारंटी है कि नहीं, आपकी श्योरिटी होगी कि नहीं, अगर आप माल मंगाते हैं माल मिलेगा या नहीं। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि आपको कैसे परचेज करना होता है, ठीक है। चलिए जैसे ये एक ऑर्डर कंप्लीट हो गया, मैं इस पेज पे चल के आपको ये दिखा रहा हूँ कि क्या क्या मुझे देखना पड़ा। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि जैसे आप एयर से मंगाते हैं तो पंद्रह दिन में आपको आ जाएगा, या फिर बाई सी मंगाते हैं तो सिक्सटी दिन यानी साठ दिन का लगभग टाइम होता है, उस हिसाब से ये दिखा हुआ है। यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है ये पेमेंट प्रोटेक्शन, आपके पेमेंट को ये प्रोटेक्ट करके रखते हैं। इसके बाद है शिपिंग प्रोटेक्शन, ये शिपिंग का भी प्रोटेक्ट करते हैं, अगर आपका शिपिंग में कोई इन ट्रांजिट कोई दिक्कत है तो उसको भी प्रोटेक्ट करते हैं। दूसरा है प्रोडक्ट क्वालिटी प्रोटेक्शन, यानी आपके प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है उसका भी वो लोग ध्यान रखते हैं कि अगर आपके माल मिलने के बाद कुछ गड़बड़ी आ गया तो उसके लिए भी वो लोग प्रोटेक्ट करते हैं और जरूरत पड़े तो आप रिफंड भी करा सकते हैं। ये पूरा शिपिंग की डिटेल है, कुछ चाइनीज में लिखा हुआ है, I don't know क्या लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे देखिए मैंने दिखा रहा हूँ दो हज़ार नौ सौ।
सौ पचासी डॉलर का हमने पेमेंट किया था। ये I think 19 अगस्त 2020 का ये ऑर्डर है, हालांकि ये चीज़ दिखाना नहीं चाहिए, फिर भी मैंने जो पेमेंट का टाइप किया है वो है क्रेडिट कार्ड, अपने नॉर्मल क्रेडिट कार्ड से पेमेंट किया। इसके अलावा भी पेमेंट के कई सारे मेथड्स होते हैं। इंडियन क्रेडिट कार्ड भी सपोर्ट करता है, ऐसा नहीं कि चाइनीज बैंक में आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए, आप नॉर्मल कोई भी वीज़ा कार्ड या मास्टर कार्ड के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। जी हाँ, कोई भी वीज़ा कार्ड या मास्टर कार्ड के थ्रू आप इसको पेमेंट कर सकते हैं। आजकल इंडिया का भी सारा वीज़ा और मास्टर कार्ड जो है ये Alibaba डॉट कॉम जो है वो सपोर्ट करता है। तो कब पे-, पेमेंट कब हुआ, कैसे हुआ, शिपमेंट हुआ, ऑर्डर को ट्रैकिंग करना हो, ये सारे डिटेल्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। किस पार्टी से मंगवाया, कंपनी नेम देख लीजिए, बायर नेम क्लियर लिखा हुआ है यहाँ पे, सावन कुमार यानी मेरा नाम लिखा हुआ है, और हमारी ईमेल आईडी है technical Gupta ji at the rate Gmail dot com. यानी इससे आपको कम से कम ये कन्फर्मेशन मिल गया होगा कि ये मेरा ही अकाउंट और हमने ही खुद का ही परचेज किया, इसलिए मैं आपको ये वीडियो बनाऊँ। खैर चलिए, ये तो ये बात हो गई। मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहता हूँ, जैसे कि आप Alibaba डॉट कॉम पे कुछ भी मंगवाना चाहते हैं, सर्च करते हैं, जैसे मैं सर्च करता हूँ एच नाइन्टी सिक्स मैक्स जो एंड्रॉइड टीवी बॉक्स होता है, मैं काफ़ी Alibaba डॉट कॉम से मंगाता हूँ, जैसा आपने देखा भी होगा। यहाँ पे बहुत सारे सेलर्स हैं, लगभग 2876 रिजल्ट्स निकल के आए हैं। काफ़ी सारे सेलर्स हैं जो 6 साल पुराना है, कोई 10 साल पुराना है, कोई 11 साल पुराना है, कोई 5 साल पुराना है। तो हम किससे परचेज करें? ऐसा नहीं है कि जो पुराने सेलर हैं, 11 साल पुराने हैं, वो आपको अच्छा प्रोडक्ट देंगे और जो 5 साल या 1 साल पुराना जो सेलर है वो ख़राब प्रोडक्ट देंगे। देखिए बेसिक चीज़ें हैं। एक चीज़ तो है ये ई वेरीफाई, जो वेरीफाइड होता है, वो जो वेरीफाइड सप्लायर होते हैं वो तो एक होना ही चाहिए, ये तो मेरे हिसाब से बढ़िया होता है। देखो जैसे कि ये जो है सेकंड वाला, ये वेरीफाइड सप्लायर नहीं है, तो सॉरी कहाँ गया ये, ये जो सप्लायर ये वेरीफाइड सप्लायर नहीं है, तो मैं तो नहीं बोलूँगा कि आप इस सप्लायर से खरीदो, लेकिन जो वेरीफाइड सप्लायर है आप उनसे ज़रूर खरीदिए, ये सही होता है पहली बात। दूसरा बात कि आप किसी भी सप्लायर से Alibaba डॉट कॉम की साइट से खरीदते हैं तो पैसा आपका बिल्कुल सेफ होगा, क्योंकि जो सप्लायर होता है और हम बायर हैं, जो सप्लायर है उसके बीच में Alibaba जो है ना वो एक मीडिएटर की तरह काम करता है। तो ऐसा नहीं है कि आप जो पैसा दे रहे हैं डायरेक्ट सप्लायर के अकाउंट में पैसा डाल रहे हैं, ये पैसा Alibaba को डाल रहे हैं, यहाँ पे पैसा बिल्कुल सेफ होगा। आप Alibaba को कंफर्म करेंगे कि हाँ मुझे प्रोडक्ट मिल गई, प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छा है, टाइम पर डिलीवरी होगी, मुझे सप्लायर से कोई शिकायत नहीं है, तब जाके उनको Alibaba सप्लायर को पेमेंट रिलीज करते हैं। हालांकि उनका कुछ टाइम फ्रेम होता है, जब शिपमेंट के बाद कुछ टाइम फ्रेम पे वो रिलीज करते हैं। अगर किसी भी तरीका से बायर को नुकसान होता है तो अगर आप कंप्लेन कर सकते हैं Alibaba को, आपको पैसे रिफंड मिल जाएंगे, सप्लायर की अकाउंट सस्पेंड हो जाएगी, तमाम बहुत सारी चीज़ें जो चीज़ होती है इसमें ये रिस्ट्रिक्शन होता है। अब बात आती है कि ये जो प्राइस लिखा हुआ है 605 रुपया, 444 रुपया, ये जो प्राइस लिखी हुई है, आप सोच रहे हैं कि ये सिर्फ 400 रुपया में एंड्रॉइड टीवी बॉक्स होता है, तो मैं आपको बता दूं ये बिल्कुल फेक प्राइस है, ये गलत प्राइस है। कई बार क्या होता है, Alibaba डॉट कॉम के साइट खोलते हैं और जो प्राइस आप देखते हैं तो आपको लग रहा होगा कि बहुत सस्ता मिलता है चाइना में, ऐसा नहीं है। आप जैसे कि किसी को भी ओपन करें, सपोज that आप, मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको कांटेक्ट करने के लिए जो है ना इसका सप्लायर का एक डिटेल दिया गया है। जैसे यहाँ पे देखिए है कॉन्टैक्ट सप्लायर का ऑप्शन है, कॉलर्स का भी नंबर है, तो चाइना का नंबर है, आप कॉल तो मत कीजिए, कॉन्टैक्ट सप्लायर जैसे आप करेंगे ना तो उनसे चैट होगा, उनसे आप बात करेंगे, जब बात हो तो व्हाट्सअप नंबर ले लीजिए या फिर Alibaba से ही चैट कीजिए, ज़्यादा सेफ होगा। अगर कुछ भविष्य में कुछ डिस्प्यूट होता है तो AliBaba के चैट पे जो भी मैसेजेस होते हैं वो AliBaba के रिकॉर्ड में होता है, वो सेफ होता है। कल के कोई डिस्प्यूट होगा तो वो लोग सॉर्ट आउट करेंगे कि नहीं आपने सप्लायर को ये बोला था, सप्लायर ने अपने आपके अकॉर्डिंगली माल नहीं शिपमेंट किया है, तो वो एक मजे वाली बात होती है। बाकी फिर भी अगर एक दो बार सप्लायर से एक बार गुड रिलेशनशिप बन गया, जैसे हम लोग इंडिया में भी करते हैं, तो आप फ्रिक्वेंटली उसमें वर्क कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। बात होती है कि AliBaba डॉट कॉम से कौन सा लोग खरीदे। अगर आपको एक पीस मंगाना है, सिंगल पीस मंगाना है, तो AliBaba डॉट कॉम आपके लिए नहीं है। ये बी टू बी पोर्टल है, यानी बिजनेस टू बिजनेस पोर्टल है। होलसेल का अगर आप काम करते हैं, बल्क में बहुत सारा सामान मंगवाते हैं, तो AliBaba डॉट कॉम यूज आप कर सकते हैं एज ए बिजनेस पर्पस। लेकिन पर्सनल यूज के लिए वो अली एक्सप्रेस डॉट कॉम है, वो भी चाइनीज साइट है, वो भी अली एक्सप्रेस डॉट कॉम है, वहाँ भी सस्ता मिलता है, लेकिन AliBaba डॉट कॉम से थोड़ा महंगा मिलेगा, इनफैक्ट इंडिया से थोड़ा सस्ता ही मिलेगा। टाइम वही होता है, आने में बहुत टाइम लग जाता है। बाई एयर से मंगाएंगे तो 10 दिन से 12 दिन का नॉर्मल टाइम लगता है। लोग कहते हैं 6 से 7 दिन, लेकिन 10-12 दिन लग जाता है चाइना से माल मंगाने में। और अगर आप अली एक्सप्रेस के थ्रू मंगाएंगे तो मेरे ख्याल से 40-45 दिन 50 दिन लग जाता है, क्योंकि वो लोग बाई शिपमेंट भेजते हैं, बाई शिप भेजते हैं, बाई रोड भेजते हैं, मतलब by air sorry by ship से भेजते हैं, पानी वाला जहाज से भेजते हैं, तो वहाँ पे टाइम आपको डेफिनेटली ज़्यादा लगता है। AliBaba डॉट कॉम से हम लोग बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे मंगाते हैं, ज़्यादातर तो हम लोग बाई फ्लाइट मंगाते हैं क्योंकि हमारा 8-10 दिन में आ जाता है, थोड़ा महंगा पड़ता है, इनफैक्ट थोड़ा नहीं डबल ही डबल से भी ज़्यादा शिपिंग कॉस्ट पड़ता है, लेकिन जल्दी आ जाता है और काम हो जाता है। क्योंकि हमें आप हमको पता ही है, मेरी बहुत सारी वेबसाइटें हैं, रिटेल की वेबसाइट है, होलसेल की वेबसाइट है। अगर आप भी बिजनेस करते हैं तो आप हमसे भी जुड़ सकते हैं। आ, मेरी एक वेबसाइट है dropship B to B dot com. खैर वेबसाइट की बातें छोड़िए, आप Telegram ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ बहुत सारे बिजनेसमैन हैं जो कि मैं बहुत सारे प्रोडक्ट को इंपोर्ट करता हूँ। आप इंपोर्ट ना करना चाहें तो डायरेक्टली वहाँ पे आप Telegram चैनल ज्वाइन करके आप सस्ते में हमसे भी खरीद सकते हैं। खैर ये तो बिजनेस की बात अलग हो गई, लेकिन मैं बता रहा था कि ये जो पोर्टल है, जस्ट इंडिया में बहुत सारे पोर्टल जैसे इंडिया मार्ट है या फिर ट्रेड इंडिया है या फिर जस्ट डायल का एक जेडी मार्ट आया है वो है, तो इसी तरह का ये प्लेटफॉर्म मिलता जुलता प्लेटफॉर्म है आपका AliBaba डॉट कॉम। यहाँ पे आप कोटेशन भी मंगवा सकते हैं, जो मल्टीपल सप्लायर है उनसे आप एक बार में कोटेशन मंगवा सकते हैं कि किसका रेट सस्ता है, किसका रेट अच्छा है। ये सब काम आप यहाँ पे बहुत आसानी से कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे AliBaba डॉट कॉम पे क्या होता है कि अगर आप कोई कंपनी स्टैब्लिशमेंट कर रहे हैं, कंपनी खोल रहे हैं, अगर आपको प्रोडक्ट खरीदने हैं कंपनी के लिए या अपने ब्रांड के लिए, तो यहाँ पे OEM और ODM की फैसिलिटी होती है। OEM का मतलब हो गया ओरिजिनली इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग और ODM हो गया ओरिजिनली डिज़ाइन मैन्युफैक्चरिंग। तो आप डिज़ाइन अपने पसंद का भी करवा सकते हैं कि अगर आप कोई ईयरफोन है तो उसको आप डिज़ाइन कराना तो वो आप अपने हिसाब से डिज़ाइन भी करा सकते हैं, या फिर बना बना डिज़ाइन चाइना में है तो उसको प्लेन माल लेके अपना ब्रांडिंग मोहर लगवा के करा सकते हैं। मैक्सिमम काम इंडिया में ऐसा ही होता है। आपको क्या लग रहा है जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनी है, चाहे बोट की कंपनी है, रियलमी है, JBL है या और भी काफ़ी कई कई सारी कंपनी है, उनका अपना मैन्युफैक्चरिंग है क्या? अरे कुछ नहीं, अपना मैन्युफैक्चरिंग है। वो लोग सिर्फ कॉन्टैक्ट करते हैं चाइना के कुछ ही फैक्ट्री से। वहाँ पे तो यार सुना होगा आपने घर घर में फैक्ट्री होती है। तो ऐसा है कि आपको एक अच्छे फैक्ट्री की तलाश करने की ज़रूरत है जिसकी प्रोडक्ट की क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, रिलायबल है। क्योंकि अगर कोई पुराना कंपनी है, कोई ट्रस्टेबल कंपनी है जो आपकी प्रोडक्ट की क्वालिटी आपको सब दिन एक समान देता है, मतलब आपने फर्स्ट टाइम जो लॉट ऑर्डर किया तो आपको तो बढ़िया प्रोडक्ट दे दिया, आपने बहुत दबा के माल बेचा, लेकिन बाद में क्या हो गया कि प्रोडक्ट की क्वालिटी अगर आपको ख़राब, अगली बार से लाट ख़राब भेजने लगा तो आपको प्रॉब्लम आ जाएगी, क्योंकि आप अगर उतनी जानकार नहीं है कि क्वालिटी कंट्रोल की आप अपने प्रोडक्ट को चेक कर सकेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। मान लीजिए कि कोई अंदर अंदर की जो बोर्ड होती है उसमें से कुछ पार्ट्स गायब कर दे, जो महंगे पार्ट्स होते हैं उसके बिना भी आपके प्रोडक्ट चल रहे हैं और पार्ट्स गायब हो जाए तो आपको डेफिनेटली प्रोडक्ट की क्वालिटी में तो इशू आएगा ही आएगा ना। जो चीज़ आपको बाद में धीरे धीरे पता चलेगा तो आपकी मार्केट खराब हो जाएगी। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए, चाइनीज़ लोग इस मामले में बहुत चालाक होते हैं, फर्स्ट टाइम में दिखाएंगे कुछ और देंगे आपको कुछ सेकंड टाइम थर्ड टाइम से। तो अगर आपको अपना ब्रांड बनाना है तो ओडीएम और ईएम वाले जो काम है आप वो करवा सकते हैं, अपनी मोहर लगा के बना सकते हैं, आपका नाम का प्रिंटिंग मैन्युफैक्चरिंग सब होगा। अब एक समस्या इसमें आती है कि आप जो बिजनेस कर रहे हैं वहाँ से इंपोर्ट करें तो कैसे, मंगाए कैसे। कस्टम में इतना प्रॉब्लम होता है, माल फंस जाता है, कस्टम लाइसेंस नहीं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो कोड होता है वो आपके पास नहीं है, तो ये लेना ज़रूरी है, कैसे काम करें, ये एक बहुत अच्छा टॉपिक है। हम आप अगर आपका कमेंट अच्छा रहा, वीडियोस पे लाइक आए, कम से कम हज़ार लाइक तो प्लीज़ आप उम्मीद करते हैं हज़ार लोग तो लाइक करेंगे ही करेंगे। अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करते हैं कि आपको इस पर और वीडियो चाहिए तो मैं आने वाले टाइम में आपको और भी वीडियो दूंगा, ठीक है। तो मैं बताऊंगा कि कैसे आप कस्टम से क्लियरेंस क्लियरेंस करा सकते हैं, आपके लिए कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, या आपको बिना डॉक्यूमेंट्स का भी आप कैसे कस्टम से रिलीज करवाएंगे। देखिए, इसके लिए एक थर्ड पार्टी कंपनी होती है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वो कंपनी वाले आपको जो भी प्रोडक्ट करेंगे वो इंपोर्ट करा के लाएंगे, उनके पास अपने डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो अपने कंपनी के नाम पे इंपोर्ट करा के लाएंगे और आपको सिर्फ दे देंगे। तो सबसे बढ़िया वही चीज़ होता है, हम लोग भी वही फार्मूला यूज़ करते हैं, क्योंकि अगर मैं खुद से झंझट में पड़ूँ इंपोर्ट कराने में, कस्टम ऑफिस में, डॉक्यूमेंटेशन में, तो मेरा मतलब काम हम कर नहीं पाएंगे, हम दिन भर कस्टम ऑफिस के ही चक्कर लगाते रह जाएंगे। तो थर्ड पार्टी कंपनी यूज़ करिए और उस पर वर्क कीजिए, डेफिनेटली आपको मज़ा आएगा। और जब वीडियो आप इतना लंबा मेरा हो चुका, अगर आप देख रहे हैं तो आपको सब कुछ समझ में आ रहा होगा, इंटरेस्ट भी ले रहे हैं तभी आप इतना लंबा है तो आप मेरे साथ वीडियो देख भी पाएँ। थोड़ा हमारा वीडियो बोरिंग हो जाता है, कोई बात नहीं, लेकिन देखिए आपको बहुत कमाल कमाल की इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। चलिए वीडियो को यहाँ पे क्लोज करते हैं, इससे और भी रिलेटेड हम आगे वीडियोस करते रहेंगे। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियोस में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। और कोविड का टाइम है तो प्लीज़ मास्क वगैरह लगा के जहाँ भी निकले, जरूरी काम हो तभी निकले। Stay home, stay safe, bye bye, take care.